Hello my dear students, I am Kalpana Mishra and welcome back to my YouTube channel. Students, इसके पहले हमने चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट जो किया था class ten science life process, इसमें हमने बाकी टॉपिक क्लियर कर दिए थे कि Life Process क्या होती है, ऑटोट्रॉफ Nutrition क्या होता है, हेटरोट्रॉफ Nutrition और ऑटोट्रॉफ में डिफरेंस क्या होते हैं, फोटोसिंथेसिस, स्टोमेटा, ये सारे टॉपिक को हम क्लियर कर चुके हैं। ठीक है, तो आज हम हेटरोट्रॉपिक Nutrition को डिटेल में पढ़ेंगे। इसके पहले हमने ऑटोट्रॉफ Nutrition पढ़ लिया था। ऑटोट्रॉफ Nutrition किसमें होता है? प्लांट्स में या ब्लू ग्रीन एल्गी में। ठीक है, तो अब हेटरोट्रॉफ Nutrition, जैसे कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, हेटरोट्रॉफ Nutrition क्या होता है। ऑटोट्रॉफ जो अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं वो किस में आते हैं? ऑटोट्रॉफ में। और जो अपने फूड के लिए दूसरों पर डिपेंड होते हैं वो किस में आते हैं? हेटरोट्रॉफ पे। ठीक है, वो खुद नहीं प्रिपेयर कर सकते, वो दूसरे ऑर्गेनिज्म से या प्लांट से लेते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? हेटरोट्रॉफ Nutrition. इसमें ग्रीन प्लांट्स और ब्लू ग्रीन एल्गी को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे जो होते हैं वो क्या होते हैं? हेटरोट्रॉपिक Nutrition होते हैं। ठीक है, फर्दर हेटरोट्रॉपिक Nutrition को हमने जो है थ्री टाइप में डिवाइड किया है, सेप्टोट्रॉफिक Nutrition, होलोजोइक Nutrition और पैरासाइट। ठीक है, अब इन तीनों को हम पैरासाइटिक, सेप्टोट्रॉपिक और होलोजोइक Nutrition को डिटेल में पढ़ते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं सेप्टोट्रॉपिक Nutrition. सेप्टोट्रॉपिक Nutrition क्या होता है कि saprotrophic animal which follow saprophyte nutrition means feed on dead and decay organism for energy. ये अपना भोजन किससे लेते हैं? डेड चीज़ें जो होती है, डेड और डिकेइंग जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनसे अपना फीड लेते हैं, उनसे अपना भोजन लेते हैं। ठीक है, उन्हीं को क्या बोलते हैं? सेप्टोट्रॉप्स। ठीक है, अब मेन इंपॉर्टेंट ये इकोसिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है इकोसिस्टम के लिए? क्योंकि ये एनवायरनमेंट को क्लीन करते हैं और न्यूट्रिएंट्स को रिसाइकल करके फिर से इकोसिस्टम में भेज देते हैं। इसकी कुछ एग्जांपल सेप्ट्रोफाइट्स की है, फंगी और कुछ बैक्टीरिया इसके अंदर आते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा ना, जैसे कि पेड़ की पत्तियां होती हैं, गिर जाती हैं, ठीक है, कुछ समय के बाद उस पर क्या आ जाते हैं? बैक्टीरिया आ जाते हैं और धीरे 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 वो लीफ जो होती है वो क्या होती है? ख़त्म होने लग जाती है। ठीक है, तो वो जो होते हैं वो बैक्टीरिया जो उसके ऊपर आते हैं वही क्या होते हैं, वो अपना Nutrition जो है किससे ले रहे हैं? वो जो Nutrition लेने का उनका मोड है, जो डेड प्लांट्स है, डेड लीफ हो, चाहे वेजिटेबल के छिलके हों या फिर जो भी डेड ऑर्गेनिज्म हो, उनकी बॉडी से जो अपना फीड लेते हैं उन्हीं को क्या बोलते हैं? इस तरीके का जो Nutrition अपने लिए लेते हैं उन्हीं को क्या बोलते हैं? सैप्रोफाइटिक Nutrition. ठीक है, I hope बच्चों ये सैप्रोफाइटिक आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया हो। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा Holozoic nutrition. Holozoic nutrition क्या होता है? होलोजोइक Nutrition में हम आते हैं। एक सिंपल सी बात इसमें याद रखना है, जो सॉलिड फूड को लेते हैं हमारा, ठीक है, उन्हें क्या बोलते हैं? Holozoic nutrition. जैसे हमें ह्यूमन बीइंग का हम सिंपल वे में बात करें तो हम फूड लेते हैं, ठीक है, उसको डाइजेस्ट करते हैं, डाइजेस्ट करके जो हमें एनर्जी मिलती है उसको हम यूज़ करते हैं, और उसके बाद जिस चीज़ को हम डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं उसको क्या करते हैं? एक्सक्रीट कर देते हैं, ठीक है। तो वही होता है होलोजोइक Nutrition. तो हम डेफिनेशन देख लेते हैं proper. In holozoic nutrition the digestion happen inside the body of the organism. जो जीव जंतु होता है उनकी बॉडी के अंदर डाइजेशन होता है, ठीक है। That is after the food in after the food is ingested mode of the animal follow this mode of the nutrition. अब देखो मोस्ट जो जितने भी मोस्ट एनिमल्स होते हैं सारे ही क्या होते हैं? होलोजोइक Nutrition में होते हैं। होलोजोइक Nutrition मैंने आपको बताया, हमने खाना खाया, हमने अपना कुछ भी लिया फूड और वो सॉलिड फूड हमारी बॉडी में गया, वो सिंपल हुआ, ठीक है, हमारे उसमें एंजाइम, डाइजेस्टिव एंजाइम जो भी वर्क करते हैं उन्होंने किया, उसके बाद उसको डाइजेस्ट किया, डाइजेस्ट जो पार्ट हो गया जिससे हमें एनर्जी लेनी थी वो हमने ले लिया, ठीक है। जो वेस्ट बचा हमारी बॉडी का, जो हमारा वेस्ट बचा उसको क्या कर दिया? एक्सक्रीट कर दिया। तो इस टाइप के Nutrition को क्या बोलते हैं? होलोजोइक Nutrition, ठीक है। होलोजोइक Nutrition में हमने जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने आपको बता ही दिया है कि ह्यूमन बींग्स होते हैं, डॉग ले लो, एलिफेंट ले ले, मीन्स जितने भी एनिमल्स होते हैं वो सारे किस में आते हैं, मोस्ट जो बड़े जीव जंतु होते हैं वो सभी किस में आते हैं? होलोजोइक Nutrition से ही वो अपना फीड जो है लेते हैं, ठीक है। वैसे जो होलोजोइक Nutrition होते हैं ना उनको थ्री पार्ट्स में डिवाइड होता है। यहाँ पे मैंने डिटेल नहीं बनाया लेकिन मैं आपको वैसे ही बता देती हूँ, अपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा होगा, हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनीवोरस, ठीक है। तो हर्बीवोरस क्या होते हैं? जो सिर्फ ग्रीन प्लांट्स को खाते हैं, ठीक है। और कार्निवोरस क्या होते हैं? जो सिर्फ और सिर्फ जो है दूसरे एनिमल को खाते हैं, ठीक है। और ओमनीवोरस क्या होते हैं? जो कि प्लांट और एनिमल दोनों को खाते हैं। हर्बीवोरस मीन्स डियर जो हो गया, गोट हो गया, ठीक है, जो कि सिर्फ घास फूस खा रहे हैं, पेड़ पौधे खा रहे हैं। कार्निवोरस में लॉयन हो गया, टाइगर हो गया, ठीक है, जो कि सिर्फ क्या खाते हैं? मीट लेते हैं। और उसके बाद ओमनीवोरस की बात में करते हैं तो वो क्या हो गया? ह्यूमन बींग्स हो गया, ठीक है। उसके बाद क्रो है, डॉग है, ये सब किस में आते हैं? ओमनीवोरस में। ओके बच्चों, आई होप आपको ये होलोजोइक Nutrition का टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया, ठीक है। होलोजोइक Nutrition के थ्री पार्ट्स वो मैंने आपको बता दिए, थ्री टाइप्स कौन कौन से थे, हाँ जी, हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनिवोरस, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा पैरासाइटिक Nutrition. अब पैरासाइटिक Nutrition क्या होता है? The organism which live inside और आउटसाइड अनदर ऑर्गेनिज्म, मतलब एक होस्ट के रूप में, मतलब एक ऑर्गेनिज्म या तो किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर या उसकी बॉडी के बाहर रहकर अपना Nutrition लेता है। ऐसे एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं, इस टाइप के Nutrition को हम क्या बोलते हैं, जो इस तरीके से अपना Nutrition ले रहा है उसको क्या बोलते हैं? पैरासाइटिक Nutrition. फॉर एग्जाम्पल इसमें क्या होता है, कस्कुटा। आपने देखा होगा ना, ऐसे एक कोई प्लांट होता है, ठीक है, फॉर एग्जांपल ये प्लांट है और यहाँ पर आपने देखा होगा येलो येलो कलर के जब आते हैं ना तो बहुत सारे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर देखा होगा, उसी को बोलते हैं कस्कुटा, या फिर इसको अमरबेल भी बोलते हैं, ठीक है। और भी एग्जाम्पल्स होती है जैसे कि एस्केरिस, ये पेट में पाई जाती है, ठीक है, लीच, जोंक जिसको बोलते हैं, ये सारे किसमें आते हैं, पैरासिटिक। मीन्स चाहे वो एनिमल जीवित है, उस एनिमल के जीवित होने पे वो उससे अपना जो है Nutrition ले रहा है, चाहे उसकी बॉडी के अंदर रह के ले रहा है या उसकी बॉडी के बाहर रह के ले रहा है, वो उस, नहीं डिपेंड करता है, ठीक है। समझ आ गया पैरासिटिक एनिमल में एग्जाम्पल मैंने जैसे आपको बता दिया, लीच हो गया, एस्केरिस हो गया और कस्कुटा हो गया, ठीक है। चलिए अब इसमें मेन हम देखते हैं Nutrition_in_amoeba, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है। तो Nutrition Amoeba में कैसे होता है? Amoeba हमें पता है वो क्या होता है, यूनिसेलुलर होता है, बहुत छोटा सा होता है, ठीक है। यूनिसेलुलर एक सेल से ही अपनी सारी प्रोसेस को करता है, लेकिन वो क्या करता है, फूड फीड भी अपना लेता है, उसको डाइजेस्ट भी करता है और उसको एक्सक्रीट भी करता है, ठीक है। तो Amoeba क्या है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है और इसका मोड ऑफ Nutrition क्या होता है, होलोजोइक। मीन्स जैसे हम करते हैं, जैसे अभी मैंने बताया, अपने फूड को लेते हैं, उसको डाइजेस्ट करते हैं, एनर्जी, अ, एब्जॉर्ब कर लेते हैं, वेस्ट को क्या करते हैं, बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। In holozoic Nutrition the digestion of food follow after the ingestion of food. The digestion take place inside the body of the organism. Just जो चीज़ आपको मैंने अभी समझाया कि फूड को अंदर लेते हैं उस, ठीक है, अंदर लेने के प्रोसेस को बोलते हैं इंजेशन, ठीक है। उसके बाद उसको डाइजेस्ट करते हैं, ठीक है, बॉडी के अंदर। होलोजोइक Nutrition जो है मेन इसकी 5 स्टेप होती है, ये आपने याद रखना। कौन कौन सी? इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन और ईजेशन, ठीक है। इसको हम डिटेल में अभी पढ़ते हैं। 5 स्टेप याद हो गई आपको, इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन और इजेशन, ठीक है। तो अब इसको हम डिटेल में पढ़ते हैं कि होता क्या है। सबसे पहले इंजेशन, इंजेशन जब हम फूड को अंदर ले रहे हैं तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इंजेशन। ठीक है, ये याद रखना आपने। The process of taking in the food is called ingestion. जब हम फूड को ले रहे हैं उस प्रोसेस को बोलेंगे इंजेशन। ठीक है, अब डाइजेशन क्या हो गया? फूड हमारे अंदर चला गया और वो कैसा था? कॉम्प्लेक्स था, सॉलिड था। उस फूड को क्या किया? सिंपलर फॉर्म में चेंज किया। ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं? डाइजेशन। ठीक है, the process of breaking complex food substance into simple molecules is called digestion. ठीक है, इस तरीके से जो हम उसमें एनर्जी ऑब्टेन होती है उसको हम क्या करते हैं? एब्जॉर्ब करते हैं। ठीक है, तो उसी प्रोसेस को आगे क्या बोलेंगे? एब्जॉर्प्शन। ठीक है, तो the process of absorption of digested food is called absorption. ठीक है, थर्ड आपको क्लियर हो गया एब्जॉर्प्शन। जब हमने फूड डाइजेस्ट कर लिया, अब डाइजेस्ट करने के बाद जो उसमें एनर्जी थी उसको हमने क्या कर लिया? एब्जॉर्ब कर लिया। ठीक है, हमारी बॉडी ने उसको एब्जॉर्ब कर लिया। अब एसिमिलेशन, एसिमिलेशन क्या होता है? The process of utilization of digested food for energy and for growth and repair is called assimilation. अब जो हमने एनर्जी को एब्जॉर्ब किया था, अब उसको यूज़ करने की बारी आ गई, तो उसको यूज़ हमने किस में करना है? उसको हमने यूज़ करना है जो डाइजेस्टेड फूड था वो अपने एनर्जी के लिए, चलने फिरने काम करने के लिए, ग्रोथ के लिए, हमारे बॉडी में जो सेल्स डैमेज हो जाती है उनको रिपेयर के लिए। तो इन सब फंक्शन को जो हमारी एनर्जी हमने एब्जॉर्ब की थी उससे हुआ, उसे क्या बोलेंगे? एसिमिलेशन। ठीक है, लास्ट आ गया। अब अब सब कुछ पच गया, एनर्जी भी हमने ले ली, तो क्या आ गया? इजेशन। मीन्स जो वेस्ट बचा, अब जिसकी हमारी बॉडी को ज़रूरत है ही नहीं, उसको क्या करना है? अनडाइजेस्टेड फूड को बॉडी के बाहर निकालना है। ठीक है, तो the process of removing undigested food from the body is called egestion. ठीक है, जो प्रोसेस हुई हमारे अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकालने की, उसी को तो क्या बोलते हैं? उसी को बोलते हैं ईजेशन। समझ आ गई सारी फाइव की फाइव प्रोसेस। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब प्रोसेस ये तो हमने पढ़ा कि Amoeba में ऐसा ही हुआ, ऐसा ही ह्यूमन बीइंग में हुआ। क्यों? क्योंकि ये होलोजोइक Nutrition है। होलोजोइक Nutrition में पांच स्टेप होनी जरूरी है। फूड अंदर लिया, फूड अंदर लेने के बाद क्या हुआ? उसको डाइजेस्ट हुआ। डाइजेस्ट होने के बाद क्या हुआ? हमने सारी एनर्जी उसको एब्जॉर्ब की। ठीक है, एनर्जी एब्जॉर्ब करने के बाद हमारी बॉडी की सारी ग्रोथ हुई, ठीक है, रिपेयर हुई जहाँ जहाँ हमें ज़रूरत पड़ी उसकी। उसके बाद जो वेस्ट था उसको हमने अपनी बॉडी से बाहर निकाल दिया। ठीक है, तो ये सारी फाइव प्रोसेस हो गई हमारे अंदर। अब ये जो प्रोसेस है ये Amoeba में कैसे होता है? हमारे तो चलो डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉपर हम खाते हैं, उसमें एंजाइम्स होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में गाल ब्लैडर, सब जगह से जूस वगैरह निकलता है और वो डाइजेस्ट होता है। ठीक है, लेकिन Amoeba एक सिंगल सेल है। ठीक है, तो उसके अंदर हम देखते हैं तो Amoeba is a unicellular animal which follow the holozoic mode of nutrition. Just ये चीज़ हम अभी तक क्लियर कर चुके हैं। ठीक है, the cell the cell membrane of the amoeba keep on the जो सेल मेम्ब्रेन होती है ना, अभी मैं आपको इसको डायग्राम के थ्रू समझाऊँगी तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। On the protruding into the pseudopodia amoeba surroundings a food, जो सराउंडिंग का फूड होता है, देखो सबसे पहले क्या था, ये तो हमने बात क्लियर कर दी, यूनिसेलुलर होता है, और उसकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है ना, वहाँ पर वो क्या बना लेता है, सूडोपोडिया। अभी मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाऊँगी, अभी आप थ्योरी समझ लो। फिर Amoeba क्या करता है, वो सराउंडिंग के जो फूड होता है वो सूडोपोडिया बना के अंदर ले लेता है, अंदर उसके क्या होता है, फूड वैक्यूल, ठीक है। अब ये फूड वैक्यूल क्या करता है, इसके अंदर जो फूड पार्टिकल्स होता है और वाटर फूड पार्टिकल्स जो अंदर लिया है उसके अंदर क्या आते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम आते हैं, और वो डाइजेस्टिव एंजाइम जब वहाँ पे सीक्रेट होते हैं तो वो फूड जो होता है वो क्या होता है, डाइजेस्ट होना शुरू हो जाता है। अब डाइजेस्ट हुआ फूड तो वो क्या होगा, एब्जॉर्ब होगा। अब जब एब्जॉर्ब होगा तो फूड वैक्यूल में एब्जॉर्ब हो गया, ठीक है। उसके बाद जो भी जहाँ पे उसको ज़रूरत होती है वहाँ चला गया। फाइनली जब उसके बाद जो उसका वेस्ट बचा हुआ है वो कहाँ जाएगा, जो सेल मेम्ब्रेन थी उसकी, ठीक है, जहाँ से फूड अंदर आया था उसके नज़दीक जाएगा और अनडाइजेस्टेड फूड को क्या करेगा, एक्सप्लेट आउट कर देगा, बाहर को निकाल देगा। समझ आ गई बात ना? चलो मैं इसको डायग्राम के थ्रू आपको समझाती हूँ और अच्छे से समझ आएगा। देखो अब यहाँ से ध्यान से देखना, सबसे पहले Amoeba हमें पता है उसका क्या होता है, इरेगुलर शेप होता है, ठीक है। जब उसका इरेगुलर शेप हुआ ना तो उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर मान लो उसका कोई फूड पार्टिकल आ रहा है। अब जब ये फूड पार्टिकल्स आता है तो क्या होता है, देखो यहाँ पर फूड पार्टिकल्स है। अब ये जो Amoeba है ना, इसका फूड पार्टिकल्स आता है तो ये कुछ ऐसे कप लाइक जो है स्ट्रक्चर यहाँ पर बना लेता है, ऐसे, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, ऐसे कप लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है और इस फूड को अपने क्या करता है, अंदर की तरफ लेने की कोशिश करता है। तो जो ये कप लाइक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है इसे क्या बोलते हैं, स्यूडोपोडिया, ठीक है। आपको याद रखना है जो ये कप लाइक स्ट्रक्चर बनाया है इसको बोलते हैं स्यूडोपोडिया। ये अपने फूड पार्टिकल्स को अंदर लेने के लिए प्रोसेस करता है, ठीक है। अब इसके अंदर होता है क्या है, इसके अंदर एक न्यूक्लियस होता है और यहाँ पर जो होता है वो क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है। यहाँ पर ये साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है। यहाँ पे आप डायग्राम में देख रहे होगे, ठीक है। चलो अब फूड पार्टिकल्स को लेने के लिए उसने क्या बना लिया, कप बना लिया। अब इस तरीके से उसने कप के पास क्या किया, अपने फूड पार्टिकल्स को ले आया। अब फूड पार्टिकल्स जैसे ही अंदर आया इसने अपने कप को क्या किया, बंद कर लिया, ठीक है। अब कप को बंद किया तो ये क्या बन गया, फूड वैक्यूल। जब उसने इस कप को बंद कर लिया ना तो यहाँ पर ये फूड वैक्यूल हो गया इसको, ठीक है। इसके अंदर इसका क्या आ गया, फूड आ गया। अब फूड जब इसमें आ गया तो एंजाइम की हेल्प से इसको इसने क्या किया, डाइजेस्ट किया। डाइजेस्ट करने के बाद जो भी न्यूट्रिएंट्स था वहाँ पर साइटोप्लाज्म में जहाँ जहाँ यूज़ होना था उसको यूज़ कर लिया।
उसके बाद जब इसके अंदर वेस्ट बचा तो ये क्या करेगा, जो इसकी बॉडी की ये जो मेम्ब्रेन है, यही मेम्ब्रेन से तो उसने फूड पार्टिकल्स को अंदर लिया था, फिर ये क्या होगा, ये धीरे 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 इसकी मेम्ब्रेन के नज़दीक आएगा और नज़दीक आने के बाद जहाँ मेम्ब्रेन के नज़दीक आएगा, जहाँ भी आ गया मेम्ब्रेन के नज़दीक, वहाँ से ये मेम्ब्रेन टूट जाएगी और वहाँ से फूड पार्टिकल्स को ये क्या करेगा, बाहर निकाल देगा। तो समझ आई इसकी प्रोसेस कैसे हुई? ठीक है, समझ आया क्या आया? यहाँ पर सबसे पहले उसने फूड पार्टिकल्स को देखा तो क्या बनाया इसने, स्यूडोपोडिया बनाया। एक ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है इस तरीके से, ये देखो ये अपना कप लाइक प्रोजेक्शन बनाया हुआ है ना, ठीक है। अब फूड पार्टिकल्स आया तो फटाफट इसने ये जो है कप को क्या किया, बंद कर दिया। बंद कर दिया तो इसने क्या बना दिया, फूड वैक्यूल था। फूड वैक्यूल में एंजाइम्स निकले, जो कॉम्प्लेक्स फूड सब्सटेंस थे उसको सिंपलेस्ट में इसने किया और उसके बाद उसको डाइजेस्ट किया। डाइजेस्ट करने के बाद उसकी सेल ने उसकी जो साइटोप्लाज्म बॉडी के जहाँ जहाँ उसकी ज़रूरत थी एनर्जी की वहाँ एब्जॉर्ब हुई। अब जो वेस्ट था वो क्या हुआ, उसकी सेल मेम्ब्रेन के नज़दीक आया और सेल मेम्ब्रेन टूटी और वहाँ से वो क्या हुआ, बाहर निकल गया। ठीक है, आई होप बच्चों ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में हम ह्यूमन बीइंग में डाइजेशन पढ़ेंगे। तो इस टॉपिक को अगर आप अच्छे से समझ गए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और चैनल पे अगर आप नए व्यूवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।